पूर्ण परमात्मा को पाने तथा उसका वास्तविक लाभ प्राप्त करने के लिए पवित्र बाइबल में प्रमाण है कि प्रभु ने मनुष्य को अपना ही स्वरूप बनाया। छह दिन में सृष्टि रचकर सातवें दिन विश्राम किया। कुरान शरीफ में प्रमाण है कि हजरत मोहम्मद को खुदा स्वयं कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें उस परमात्मा की महिमा बताने के लिए भेजा है। वो परमात्मा कबीर है जिसने छह दिन में सृष्टि रची तथा सातवें दिन तख्त पर जा विराजा। उसकी खबर किसी बाखबर से पूछकर तो देखो। कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
परमात्मा के बच्चे तुरंत त्याग देते हैं, ये वैसे नहीं छूटते। कबीर भगवान की शक्ति से अंदर नफरत पैदा हो जाएगी, चोरी के, जारी की, मिलावट की, रिश्वतखोरी की, ये सब बुराई छूटेंगी। और परमात्मा का आदेश है कि पूरे विश्व में एक बार सतयुग जैसा माहौल होगा। जब हमने ये पता लग जाएगा कि जिस उद्देश्य के लिए मनुष्य जीवन प्राप्त है और वो सफल कैसे होगा, वो आपके पास सभी प्रमाणित ग्रंथों से वो साधना आपके पास उपलब्ध हुई। परमात्मा का कथन उनके द्वारा बोला गया वो वचन परमेश्वर की अमर वाणी में विद्यमान है कि जब पचपन सौ वर्ष कलयुग बीत जाएगा तब एक संत, एक महापुरुष पूरे विश्व का कल्याण करने के लिए कबीर भगवान कह, कह रहे थे मेरे द्वारा भेजा जाएगा। अब वो, वो कह रहे थे कि मैं स्वयं ही आऊंगा। उसमें गरीबदास वाले पंथ में आगे चल के आपको बहुत बार दिखाया है। आज हम प्रोग्राम कुछ अन्य दिखाने जा रहे हैं जो पहले टेलीकास्ट हो चुका है, इसलिए थोड़ा सा शॉर्ट में बताऊंगा। तो परमात्मा ना आए तो दास को भेज दिया। तो उसमें परमात्मा ने लिखा, कहा है कि जब पचपन सौ वर्ष कलयुग बीत जाएगा, एक महापुरुष आएगा और पूरे विश्व को सतनाम सतज्ञान और कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज बताकर और पूर्ण भक्ति विधि देकर सबका कल्याण करेगा और सभी जनता शांति से रहा करेगी, भगवान से डरा करेंगे। और जब भक्ति सत करोगे, परमात्मा के घर में कोई कमी नहीं।
आपके घर भर देगा, ये सत्कर्म मान लियो, आपके घर भर देगा धन तय, और थोड़े में बरक, थोड़े काम में घड़ी बरकत होया करेगी। आपको इतनी बरकत दे देगा जैसे आप भक्तों के इंटरव्यू के अंदर आप, आप बीती सुनते हो। एक भक्त ने बताया था, दास ने भी सुना, कि पहले एक एक महीने में पाँच पाँच हजार रुपये की दवाई आ जाती थी, और जब से नाम लिया है एक सौ रुपये की दवाई तक थोड़ी बहुत आप बेशक आ जाओ ना, औषधि नहीं लाए, और पैंतालीस सौ रुपये का सामान महीने में खर्च होया करता था, और एक पैंतालीस सौ रुपये का सारा सामान घर का ला कर रखा था, और चार महीने छः चार महीने तक वो वो ख़त्म नहीं हुआ। जिससे मैं सामान लाता था, वो भक्त बता रहा था, उस दुकानदार ने कहा कि क्या कहीं और से सामान लेना शुरू कर दिया आपने? तब उसने बताया कि अभी पता नहीं, जिस दिन से हम सतलोक आश्रम बरवाला के अंदर दीक्षा प्राप्त करके आए हैं, हमारा तो कुछ खर्चा ना होता, न्यो का न्यो दरिया है, और चार पाँच महीने हो गए। तो पुण्यात्मा, एक तो बीड़ी, तम्बाकू, शराब ये छूट गई, और भगवान की कृपा होगी, बुराई जो बीमारी रोग था वो खत्म हो गया, वो सारी बचत होगी। और फिर परमात्मा का आशीर्वाद आप देखते हो, दास के साथ तो बहुत बार बना था। ऐसे समय में ये देखा करता था कि कल पैसे की आवश्यकता है और पैसा है ही नहीं, थोड़े से रखे थे पाँच सौ रुपये। तो ऐसा दया करी दाता ने बहुत बार कि जहाँ पाँच सौ रुपये की आशा थी पाँच पाँच सौ रुपये रखे होंगे, वहाँ पर पाँच पाँच हजार रुपये दास को मिले रखे हुए। और मैंने सिर पकड़ पकड़ कर देख लिया, ये आए कहाँ से, इतना पैसा रखा ही नहीं मैंने कभी इस अलमारी के अंदर। और ऐसे बहुत घने भक्तों के साथ बीती है, बहुतों ने बताया। तो परमात्मा क्या नहीं कर सकता, जब ये पृथ्वी बना सकता, ये नोट नहीं बना सकता कागज के, एक सेकंड लग गए इसने, सारे ब्रह्मांड रच दिए जिसने। और वही परमात्मा झोंपड़ी में बैठा करते थे, कपड़ा बुना करते थे, सारी सृष्टि के सृजनहार, सबके पालनहार। और ऐसे दुष्ट लोगों ने उनका भी बहुत बुरा विरोध किया था, कबीर भगवान का ऐसे जुल्म ढाए थे, जैसे आज दास के साथ ये कुछ दुष्ट लोग कर रहे हैं। कोई बात नहीं, भगवान सब सफलता देगा अपने को। हम परमार्थ के लिए लगे, हम किसी का बुरा नहीं सोचते ना करते। तो उस समय परमात्मा के नाम से चिट्ठी लिख दी गई थी, कबीर साहब के नाम से झूठी चिट्ठी लिख दी झूठे पाखंडी आचार्यों, शंकराचार्यों और गुरुओं ने। उस सम, उस समय के जितने मंडलेश्वर का जी मुल्ला थे कि कबीर भंडारा करेगा।
सबको झूठी चिट्ठी लिख दी, सब जगह, सब संतों के पंथों के सब जगह भेज दी। अठारह लाख व्यक्ति आगे निश्चित तिथि को, अठारह लाख व्यक्ति ये साधु संत और निमंत्रित सबके पास चिट्ठियां चले गई। और साथ में ये लिखा था कि कबीर पुत्र नीरू जुलाहा काशी वाला सबको आमंत्रित करता है, तीन दिन का भंडारा होगा, सारे भोजन लाडू जलेबी कचौड़ी पकौड़ी सब खीर खांड बनाए जाएंगे, हलवा। और प्रत्येक साधु संत को प्रत्येक भोजन के बाद एक दोहर, दोहर माने कंबल होता था, बहुत सुंदर कंबल टाइप एक होती थी खद्दर की, वो दोहर होती बोलते थे, डबल। और एक असरफी देगा सोने की, यानी दस ग्राम सोना। इस लालच में सारे डेरा वाले अपने चेलों को और सबको बुला ले। अठारह लाख व्यक्ति सामने खड़े हो गए। जब रविदास जी को पता चला ये दोनों महात्मा परमात्मा और रविदास जी अधिकतर इकट्ठे ही रहा करते थे, तब रविदास जी ने कहा कि भगवान आज तो इन्होंने कति जुल्म कर दिया, आपके नाम से चिट्ठी डाल दी, अठारह लाख व्यक्ति चिट्ठी लिए खड़े हैं, कबीर भंडारा करेगा, दौर और मोहर असरफी देगा, तीन दिन का लिख रखा वहां लिख। कबीर साहब बोले आजा बैठ जा रविदास, जिसकी जिसकी आड़ लेकर बैठे हैं वो आप संभालेगा। गरीबदास वो राक्षसी जिन यू साजा साज। रविदास जी को अपनी कुटिया में उठा लिया, अंदर से कुंडी लगा ली, बैठ गए। उधर से परमात्मा दूसरा रूप बनाकर पहुंचे अपने सतलोक में, जहां जहां से वो आते हैं, जहां से हम सभी आए हुए हैं, वहां किसी चीज की कमी नहीं। वहां से जाकर नौ लाख बैलों के ऊपर, पहले यही ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट का साधन था, बैलों के ऊपर जैसे गधों पर बोरे रखते हैं ऐसे वो बोरे रखकर उनमें बने बनाए जलेबी लाडू कचौड़ी पकौड़ी, ऊपर से सतलोक से हलवा खीर खांड और लाकर आप दूसरा रूप बना लिया केशव नाम के बंजारे का। बंजारा एक बिजनेसमैन को पहले बंजारा कहा करते थे, जो बिणज करते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर कहीं से खांड ले आते तो दूसरी मंडी में जहाँ खांड बूरा नहीं होती वहाँ बूरा भेज देते, वहाँ से बाजरा ज्वार लेकर दूसरी मंडी में ले जाते, जैसे ट्रांसपोर्ट करते हैं। उसमें ये बैलों से ही साधन था, जंगलों से गुजरना होता था। तो नौ लाख बैलों के ऊपर सामान रख के आए और उन तंबू लगा दिए पूरे चौपड़ के बाजार में, काशी बनारस में। और उन्होंने पूछा, कोई पूछ रहा था कि आप कौन हैं?
आपका क्या नाम है? उन्होंने कहा कि मैं केशव नाम है मेरा और मैं कबीर जी का पगड़ी बदलिया मित्र हूँ, दोस्त हूँ, वो मेरा धर्म भाई है। और उसने चिट्ठी मेरे पास भी गई थी कि एक भंडारा है, कुछ सामान ले आइएगा। तो ज़्यादा ना बढ़ाकर पुण्यात्माओं, सिकंदर लोधी दिल्ली के बादशाह थे, उनको भी चिट्ठी लिख दी, क्योंकि शेख तकी जो था वो सिकंदर लोधी का गुरु था और वो भी ईर्ष्या करता था। उन सब ने मिलकर ये एक मसलत बनाई थी, एक सलाह बनाई थी, मीटिंग करके ये परमात्मा को के नाम से चिट्ठी लिखी थी, कबीर जी के नाम से। उन्होंने इसलिए लिखी थी कि ये शर्म के मारे भाग जाएगा, लोग इसे पीटेंगे, चिट्ठी क्यों डाली थी, हमारी इतनी दूर से आए। उन, उन्होंने किया तो ऐसे था। तो शेख तकी ने अपने राजा से भी बता दिया कि आपका गुरुजी और वहाँ ऐसे भंडारा कर रहा है, क्योंकि सिकंदर लोधी कबीर परमात्मा की महिमा से परिचित होकर के उनका शिष्य बन गया था, लेकिन था कच्चा सा। फिर भी राजा दिल्ली का काशी पहुंचा, उसने पूछा कि किससे, जो केशव रूप में बैठे थे भगवान, दूसरे रूप में, एक बिजनेसमैन सेठ के रूप में, उससे पूछा सिकंदर लोधी ने कि आप कौन हैं? उसने बताया कि मैं केशव नाम है मेरा, मैं बंजारा हूँ, बिजनेसमैन हूँ। तो सिकंदर लोधी राजा ने पूछा दिल्ली के बादशाह ने कि कबीर जी से आपका क्या नाता है? कि वो मेरा मित्र है, मेरा धर्म भाई है, मेरा पगड़ी बदल मित्र है, यार है। और उसने मेरे पास संदेशा भेजा था कि भाई एक छोटा सा भंडारा करना है, कुछ सामान लेते आइएगा। अब शेख तकी तो साथ यूं गया था कि कबीर भाग गया होगा, झोपड़ी छोड़ गए, और सिकंदर उससे हट जाएगा दूर और तेरी महिमा फिर से बन जाएगी। जब उसने देखा शेख तकी ने भंडारा चल रहा है और जय जयकार हो रही है, भाई भला हो किसने दिया ऐसा भंडारा, आज तक ऐसा भोजन कभी खाया नहीं, ऐसा भंडारा नहीं देखा। और शेख तकी तो पेट पकड़ के बैठ गया एक तरफ ने। तो सिकंदर लोधी ने पूछा उस केशव रूप में बैठे परमेश्वर से कि कबीर जी क्यों नहीं आए? तो केशव ने कहा उसका दास जो बैठा है, मौज है मान उसकी, कभी आओ, उसका मित्र बैठा, उसका दास बैठा, आ जाएगा, जब आएंगे उनकी मौज होगी तब आ जाएंगे। और सिकंदर लोधी वहीं पहुंच गए कुटिया पर और कुटिया खड़खड़ाई। रविदास जी ने कहा कि महाराज जी वो तो आगे सब यहीं पर।
परमात्मा बोले, बोला मत, आप चले जाएंगे और मैं तो भाई रात को चला जाऊंगा यहाँ से कुटिया छोड़ के। तो रोज दुखी करने लग गए। सिकंदर लोधी ने आवाज लगाई कि हे परवरदिगार, एक बार कुटिया का दरवाजा खोलो। कौन हो आप? अंदर से पूछा परमात्मा। आपका दास सिकंदर आया है दिल्ली से, आपके दर्शन करना चाहता है। कबीर साहब ने कहा, राजन मैं हो गया दुखी, मैं गरीब आदमी, अपने गुजारा करता हूँ, कपड़ा बुनकर अपने परिवार का पोषण करता हूँ। परमात्मा का अपना कोई परिवार नहीं था। एक लड़का मृत जीवित किया था शेख तकी की फड़क निकालने के लिए, और एक शेख तकी की लड़की कब्र में दबा रखी थी, मृत्यु के उपरांत वह जीवित की थी उस अल्लाह अकबर ने, कबीर साहब ने। वो दोनों बच्चे परमात्मा के साथ रहा करते थे, जीवित करके वो गए नहीं फिर कहीं पर भी। उन्हें मालिक के मुंह बोले बेटा बेटी, और दो मुंह बोले माता पिता थे, नीरू और नीमा, उनसे जन्म नहीं था, वो मालिक तो सहशरीर आए थे। तो परमात्मा ने कहा कि मैं तो अपने कुनबे का, अपने परिवार का पोषण करता हूँ कपड़ा बुनकर, हैं, और मेरे साथ महाराज गुरु महाराज जी बहुत बूंदी कर दी, मेरे झूठे नाम से, मेरे नाम से झूठी चिट्ठी डाल रखी है, मैं तो आज आज रात काशी में रहूंगा और रात में अपने परिवार को लेकर यहाँ से निकल जाऊंगा, ये मुझे जीने नहीं देंगे, यहाँ पर बहुत तंग कर लिया। तब सिकंदर लोधी कहता है, परवरदिगार आप किसी और को तो बहका सकते हो, अपने दास को नहीं। एक बार दरवाजा खोलो मेरे दाता, आपने जय जयकार कर रखी है, भंडारा खोल रखा है, हे दाता आप तो अपने को छुपाए रहते हो, आप में यही एक खासियत है। सिकंदर लोधी ने कहा, एक बार दर्शन दर्शन दे दो मुझको, बहुत दूर से आया हूं। तब वो दरवाजा खुलवा दिया। समेत मुकुट के सिकंदर लोधी चरणों में गिर गया। बोलो सतगुरुदेव। और प्रार्थना की कि हे परवरदिगार, सभी आपकी दर्शन की इंतजार कर रहे हैं, आपकी जय जयकार हो रही है, आपका मित्र वहां पर भंडारा कर रहा है, आप चलिएगा। परमात्मा बाहर निकले, झोंपड़ी से जब बाहर निकले, आकाश से फूल, फूलों की वर्षा हुई कबीर भगवान के ऊपर, फूलों की वर्षा आकाश से, सतलोक से। और सिकंदर लोधी ने हाथी पर बिठाया अपने अपने आसन के साथ, और चंवर स्वयं करने लगे भगवान कबीर साहब के ऊपर। रविदास जी को भी साथ ले लिया। भंडारे में आ गए, जहां देखा उड़े सब जय जयकार करें, ये भाई ऐसा भंडारा नहीं देखा। और जो भी खाना खा के जाओ उसको दौर और असरफी विदाई की दी जा रही थी।
कहने का भाव ये है पुण्यात्माओं, तीन दिन तक भंडारा चला। तीनों दिन परमात्मा ने एक टेंट के अंदर टेंट लगा दिया, खूब उस खोल दिया टेंट को, ऊपर सीलिंग सीलिंग रख ली और एक आसन के ऊपर बैठ के सामने केशव रूप, दूसरे में अपना कबीर रूप, डबल रोल कर रहे परमात्मा। केशव प्रश्न करता है, कबीर साहब उत्तर देते हैं कि आप ऐसे, केशव पूछता है कि आप ऐसे गंदे लोक में क्यों आ गए अपने अपने उस सुखमय स्थल को छोड़कर। तब कबीर साहब कहते हैं केशव मेरे दर्द ने आप नहीं समझ सकते, ये सब मेरे बच्चे हैं, ये काल के धोखे में आए हुए हैं, इनको लेने के लिए आया हूँ। अपने बच्चों से माता पिता दूर नहीं हो सकते, इसलिए मैं यहाँ भटक रहा हूँ। मैं रोवत हूँ सृष्टि को, सृष्टि रोवे मोहे, कह कबीर हमारे वियोग को ये समझ नहीं सकता कोई, ये मुझे खोज रहे हैं। ये समर्थ परमात्मा हमने सुख दे, और ये जिनकी पूजाएं कर रहे हैं इन पर दुखों के कहर टूट रहे हैं, और मैं समर्थ हूँ, मैं कहता हूँ मैं भगवान हूँ, ये मुझे भगवान नहीं मान रहे, और मैं कहता हूँ मैं भगवान हूँ, तुम मेरे बच्चे हो, मैं रोवत हूँ सृष्टि को और ये मुझे ढूंढ रहे हैं, मैं इनको खोज रहा हूँ। हमारे इस बीच के इस महाराज वियोग हो गया, एक दूसरे से विमुख कर दिए नकली संतों पंथों और दुष्ट लोगों ने। ये बीच ने हमारे न कौन एक करे, तो दास भेजा उस परम पिता ने आत्मा और परमात्मा का मेल कराने के लिए। तो जब चलने लगे, नौ लाख बैलों पर टेंट का सामान लाद लिया। केशव ने कहा कि भाई चलो साथ में, वहां से सतलोक के भक्त आए हुए थे यहाँ पर सेवा करने के लिए। इस कंगाल लोक में कितना आवा इतना धन, अठारह लाख व्यक्ति, राष्ट्रपति नहीं जमा सकता अठारह लाख आदमियों ने सुबह उठते ही, चाहे कितने कितना एक में बना रहो, प्रधानमंत्री नहीं खिला सकता इतना मोहन भोजन, और कितना बड़ा सेठ, अठारह लाख एक बारात में दो सौ आदमी आ जा, दस दिन पहले चिंता हो जाती है, हलवाई लाओ फलाना लाओ और मर है पूरा, फिर भी ना पाटे, फिर भी पूरा काम ना चले। तो पुण्यात्मा भगवान की लीला को दबा रखा था और उस समर्थ के उस लाल को कूड़े में डाल रखा था। इस दास ने आकर परखा और ये बाप के सामने खोल के दिखाई दी, वह लालों की बोरी, अब लूट लो इस राम नाम की लूट को। अब क्या होता है, केशव और कबीर परमात्मा, सिकंदर लोधी, शेख तकी और सैनिक खड़े। तब सिकंदर लोधी ने कहा कि शेख तकी देखा आपने मेरे गुरुजी का भंडारा?
तब क्या हुआ, शेख तकी क्या कहता है, ऐसे ऐसे भंडारे हम सौ कर दें, इसने तो ऐसा महोच्छा सा किया है। पुणात्मा महोच्छा कहते हैं जैसे कोई कंपलसरी होना, जैसे कोई बता दे कि तूने इतने पंडित जमाने जमाने हैं या इतना देना पड़ेगा दान धर्म, कोई मजबूरी हो तो वो घटिया मार जाया करे, फॉर्मेलिटी करता है, उसको महोच्छा कहते हैं। और जग जोनार खुशी में किया करते हैं, जैसे किसी के घने दिनों में कोई पुत्र प्राप्ति होती थी तो उसकी न्यारी खुशी होती थी, खूब रोट भोजन थे, भंडारे थे, घी से हलवे से, नो खुले हाथ से बरतता बरतता है, उसको जग जोनार कहते हैं। तो गरीबदास जी कहते हैं कि कोई कहे जग जोनार करी है और कोई कहे महोछा, और बड़े बड़ाई करा करें ये गाड़ी का डे ओछा। <laughs> यो शेख तकी तो अच्छा था, घटिया इंसान, और न्यो कहे क्या किया है इसने, यानी उसका वो तो उसका पक्का विरोधी था, भगवान का दुष्ट था वो, इतना कुछ देख कर भी न्यो कहे इसने क्या किया, महोच्छा सा किया है। तो यहाँ गरीबदास जी कहते कोई कहे जग जो नार किया, वह कमाल कर दिया, ऐसा भंडारा देखा ना सुना। और कोई कहे महोच्छा और बड़े बड़ाई करा करें ये गाड़ी का ओछा। तो उसी समय क्या हुआ, सिकंदर लोधी ने कहा केशव जी आपके बंजारे और बैल तो बहुत दूर चले गए होंगे दरिया से निकलकर। गंगा को जब पार करने लगे वो बैल, उससे पार होना था दरिया से, गंगा से, तो गंगा एकदम नीचे उतर गई, घुटना पानी रह गया उन बैलों के। तो सभी हैरान थे देखने वाले, राजा भी और भी, कि एकदम गंगा इतना डाउन फॉल मार गई और उनके पार निकलते फिर फुल स्विम पे होगी। उन्होंने सोची कोई ना, ये तो दरिया का ऐसा होता ही रहता है, वह तो बात इतनी ध्यान करी नहीं उन्होंने। तब उन्होंने कहा सिकंदर ने कि केशव आपके बंजारे आपके में वो साथी चले गए होंगे। सभी ने उधर दृष्टि की तो आसपास ना कोई बैल ना बंजारा, नहीं तो नौ लाख बैल यहाँ से लेकर हिसार कट जाए तो भी थोड़े स्थान थोड़ा रहे। तो सब हैरान रह गई, कहाँ गए कहाँ गए। इतना कह ही रहे थे केशव सामने खड़ा था और कबीर परमात्मा के अंदर समा गए। अकेले कबीर भगवान वहां पर रह गए। बोलो सतगुरुदेव। दोहू ठौर है एक तू भया एक से दो, और गरीब दास हम कारणे तुम आए हो मद। तो कहने का भाव दास का ये था परमात्मा पुण्यात्माओं कि जो परमात्मा ये कहना हमें ये शिक्षा देने के लिए कि तुम ऐसा विश्वास करियो मेरे पे और फिर देखना आपके ऊपर कोई आपत्ति आओगी कैसे खड़ा मिलूंगा।
और क्या बताना चाहा था, जो परमात्मा 18 लाख व्यक्तियों को और 3 दिन तक भोजन भंडारे, लड्डू, जलेबी, कचौड़ी, पकौड़ी और दोहर और असरफी दे सकता है, एक झोपड़ी में बैठा व्यक्ति, वो समर्थ कितना है। और आपको क्या नहीं दे सकता, पूरे विश्व को खिला सकता वो, पूरे असंख्य ब्रह्मांडों को एक सेकंड में सब कुछ भर दे, हरा भरा कर दे इस पृथ्वी को, और आपका घर भर दे पूरा। अगर विश्वास करोगे तो ये सत्कर्म मान लेना, उस समर्थ का सहारा आपको है आज। तो समर्थ का शरणाग हो रंग होरी हो, भाई कदे न हो ए काज राम रंग होरी हो। समर्थ का शरणा मिल गया आपको, आपका कभी कोई हानि नहीं होगी यदि मर्यादा में रहोगे। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कबीर परमेश्वर जी की असीम रजा से आप सभी पुण्यात्माएं सत्संग श्रवण करने के लिए उपस्थित हुए। धन्य है आपके माता पिता जिनसे जन्म हुआ, और धन्य है आपका जन्म जो ऐसे समय में आपको मानव शरीर मिला। मानव शरीर प्राप्त करके प्राणी क्या करता है, उसे करना क्या चाहिए, मनुष्य जीवन का मूल उद्देश्य क्या है, इसका ज्ञान सत्संग से होता है। बहुत ही पुण्यकर्मी प्राणी को मानव शरीर प्राप्त होता है। उससे भी पुण्यकर्मी प्राणी वो है जिसके अंदर सत्संग परमात्मा की चाह है, प्रेरणा है, जिस कारण से वो कहीं ना कहीं भटक रहा है, कोई ना कोई भक्ति विधि अपनाए हुए है। और उन सबसे उत्तम वो प्राणी है जिसके अंदर भक्ति की प्रेरणा है और उसको सतगुरु मिल जाता है मानव शरीर के अंदर। तो पुण्यात्मा, आप उन पुण्यकर्मी प्राणियों में से हो, उन बेस्ट, गुड, बेटर, बेस्ट तीन क्वालिटी होती है। आप उस बेस्ट क्वालिटी की पुण्यात्मा हो जो आपको ऐसे समय में मानव शरीर मिला, इस भक्ति काल में, मोक्ष काल के अंदर, मोक्ष समय है ये, मुक्त होने का ये गोल्डन चांस इसी समय होता है कलयुग के अंदर ही, और वो ये है बिचली पीढ़ी। और अब जिसको ये मानव शरीर प्राप्त है, आप बहुत ही पुण्यकर्मी प्राणी हो, आप युगों युगों से परमात्मा के चरणों में रहे हो, लेकिन हम आप गलती कर गए, यहां से निकल नहीं पाए।
आपके पास इस भक्ति समय में की हुई भक्ति साधना की जो पूंजी थी, जो आपकी भक्ति धन था आपका, वो बहुत घना था, जिस कारण से आप ना जाने कितने युगों तक फिर स्लिप गए। जो पुण्यात्माएं इस मोक्ष काल में पार नहीं हो पाएंगी, उनके पास भक्ति धन तो बहुत हो जाएगा, क्योंकि सत साधना ऐसी है, इसकी भक्ति से, इसकी साधना से भक्ति धन बहुत हो जाता है। और यदि पार नहीं हुआ और फिर वही रह गया तो फिर उसको लुटेरे लूट लेते हैं। ये काल एक लुटेरा है जिसके लोक में आप रह रहे हो। ये एक नंबर का ठग है, बटपारा कहा है संतों ने इसको, जो सुनियोजित तरीके से आपकी भक-, आपके भक्ति धन का नाश करवाता है। तो उससे बचने के लिए आप जी ने अब बड़ी सावधानी बरतनी है और सतलोक चलना है, अपना पीछा छुटवाना है। मनुष्य शरीर प्राप्त करके जो प्राणी भक्ति नहीं करते तो वो अपना जीवन नाश कर जाते हैं। और जो भक्ति करते भी हैं, अंतिम श्वास तक सावधान नहीं रहते, तो वो भी बने बनाए काम को बिगाड़ लेते हैं। भक्त को अंतिम श्वास तक साधना करनी पड़ेगी, मर्यादा में रहना पड़ेगा। जैसे खेल के खिलाड़ी होते हैं, वो जहां से स्टार्ट करते हैं, यानी कोई डिस्ट्रिक्ट स्तर से, जिला स्तर से खेलना शुरू करते हैं, वहां भी नियम वैसे ही है और वहां सफल होते हैं। फिर वो राज्य स्तर पर खेलते हैं, वहां भी वही नियम है और अंतिम गेम तक उन्होंने वैसे ही मर्यादा में रहकर ही सावधानी से खेलना पड़ता है, तभी वो सफल होते हैं। इसी प्रकार प्रत्येक सदग्रंथ में कहा है कि परमात्मा की भक्ति अंतिम श्वास तक करनी होती है। परमात्मा कहते हैं, राम नाम रटते रहो जब तक घट में प्राण, कभू तो दीन दयाल के भनक पड़ेगी कान। ये सूक्ष्म वेद की वाणी है जो परमात्मा अपने मुख कमल से स्वयं ही आकर के बोला करते हैं यथार्थ ज्ञान। इसी का समर्थन दिया है यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के मंत्र नंबर 15 ने।
उसमें कहा है कि वायु अनिलम अथ इदम भस्मांतम शरीरम, ओम करतो समर किलबे समर और कर्तुम समर। अंतिम श्वास तक, इस जीवन का, इस शरीर के नष्ट होने तक इस ओम नाम का जाप काम करते करते करो, सिमरण करो, विशेष कसक के साथ यानी श्रद्धा के साथ, एक विशेष आस्था के साथ इसका सेवन करो और मनुष्य जीवन का मुख्य कार्य समझकर इसका सेवन करो। तब आप शरीर छोड़कर जाओगे तब तक इसका सेवन करते रहोगे। इस ओम नाम से जितना भी अमरतम अमरत्व आपको प्राप्त होगा वो इस मंत्र से हो जाएगा। फिर ये तो है ब्रह्म तक की साधना। अब चाहे आप ब्रह्म की साधना करो और चाहे आप किसी परब्रह्म की साधना करो या परम अक्षर ब्रह्म की साधना करो, उनके लिए एक जैसे ही नियम होते हैं। श्रीमद् भगवत गीता में लिखा है, आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में गीता ज्ञानदाता कहता है कि मेरा सुमरण जो है, मेरी भक्ति, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण यह प्रयाति तजन देहम सयाति परमाम गतिम। मुझ ब्रह्म का केवल एक, एक अक्षर ओम मंत्र है और कोई नहीं, नथिंग एल्स, इति, बस यही फाइनल है। और जो इस ये प्रयाति तजन देहम, शरीर छोड़ते तक इसका सेवन करता हुआ, उच्चारण करके सेवन करता हुआ जो शरीर छोड़कर जाता है, स याति परमाम गतिम, वह ओम से मिलने वाली परम गति प्राप्त करता है। ओम किसका मंत्र है? ब्रह्म का। और ओम से कौन सा स्थान प्राप्त होता है? ब्रह्मलोक। देवी भागवत के अंदर सातवें स्कंद में गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित सचित्र मोटा टाइप केवल हिंदी के पृष्ठ नंबर पाँच सौ बासठ और पाँच सौ तिरसठ पर स्पष्ट किया है। देवी हिमालय जी को कह रही हैं कि सभी पूजाएं त्याग दे, अन्य किसी देव में आस्था मत कर राजन, केवल एक ब्रह्म की साधना कर, ओम उसका नाम जाप है, ओम का सिमरण कर और ब्रह्म पाने का उद्देश्य कर, इससे तेरा कल्याण हो जाएगा, तू ब्रह्म लोक में चला जाए, उसको प्राप्त हो जाएगा ब्रह्म को। और वो ब्रह्म वह ब्रह्म ब्रह्मलोक रूपी दिव्य आकाश में रहता है, यानी वो ब्रह्मलोक में रहता है। यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के मंत्र 17 में दो पुरुष बताए। एक तो ये वेद ज्ञान दाता ब्रह्म है, ये कहता मैं ब्रह्म हूं, सो अहम खम ब्रह्म, अहम ओम खम ब्रह्म, मैं ओम, मेरा ओम नाम है, मैं ब्रह्म हूं। और खम माने ब्रह्मलोक रूपी दिव्य आकाश में वहां मैं रहता हूं। और जो पूर्ण परमात्मा है वो गुप्त है, वो प्रोक्ष है, वो ऊपर के तेजों में लोकों में रहता है। यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के मंत्र नंबर 10 से 13 तक स्पष्ट कर दिया है कि परमात्मा की यथार्थ जानकारी, परमात्मा कैसा है, वो जन्म लेता है नहीं लेता है, साकार है या निराकार है, उसके विषय में तत्वदर्शी संत बताते हैं। धीराणाम, उनसे सुनो, तत्वदर्शी संत वो बताएंगे वास्तविक ज्ञान, उनसे सुनो। और विद्वान और अविद्वान की पहचान भी वो संत बताएंगे। फिर श्री मद भगवत गीता अध्याय नंबर 4 के श्लोक नंबर 32 में वर्णन किया है कि यज्ञों की विशेष विस्तृत जानकारी सच्चिदानंद घन ब्रह्म के मुख से बोली हुई अमर वाणी कबीर वाणी के अंदर विस्तार के साथ कहा गया है। वो तत्व ज्ञान है, उसको समझने के बाद प्राणी फिर पूर्ण रूप से सब कर्मों से मुक्त हो जाता है। चौथे अध्याय के 34वें श्लोक में गीता जी में कहा है, उस तत्व ज्ञान को तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ, वो तत्वदर्शी संत तुझे उस तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे। इसे सिद्ध है कि गीता ज्ञानदाता तो उस परम अक्षर ब्रह्म की, उस सच्चिदानंद घन ब्रह्म की जानकारी भी नहीं रखता, उसके पाने की विधि उसके पास नहीं है। उसके लिए परमेश्वर स्वयं आते हैं, अपना अमृत ज्ञान आपके लिए यहाँ भरकर चले जाते हैं अपनी अमृत वाणी में, फिर अपने गवाह बनाते हैं प्रत्येक युग में। अब कलयुग में जो उन्होंने अपने साक्षी बनाए हैं, आदरणीय धर्मदास साहिब जी बांधवगढ़ वाले, उनको परमात्मा मथुरा में मिले, जहां पर वो अपने हिंदू धर्म के गुरुओं द्वारा बताई हुई साधनाओं के आधार से तीर्थ यात्रा पर निकला हुआ था। उनको ज्ञान दिया, सच्चाई से परिचित कराया। उसके बाद वो प्यारी आत्मा परमात्मा के चरणों में पड़ के बुरी तरह रोई। फिर उसको परमात्मा सतलोक लेकर गए, जहां से हम आए थे, और जो वो सुखमय स्थान है जहां कभी जरा और मरण नहीं होता, जहां वृद्ध अवस्था नहीं है, जहां मृत्यु कभी नहीं होती। फिर उनको तीसरे दिन वापस छोड़ा।
तो वो परमात्मा कबीर साहब के गवाह बने कि परमात्मा कबीर आप, आप ही परमात्मा हो। ओए होए, क्या बताया है कि आज मोए दर्शन दियो जी कबीर, आज मोए दर्शन दियो जी कबीर। अमर लोक से चलकर आए काटन इस काल की जंजीर। ओए होए, अमर लोक से चलकर आए आप सीधे सहसरी जाते हैं। तो पुण्यात्मा उसके पश्चात उन्होंने अपने गवाह बनाए आदरणीय स्वामी रामानंद जी काशी वाले, उनको सचखंड लेकर गए। वो योगी पुरुष अपने आप में योगी पाक रहे थे, चारों वेदों और गीता पुराण आदि के वो ब्रह्मज ज्ञाता प्रसिद्ध हो रहे थे। जब परमात्मा ने बताया कि स्वामी जी चार वेद और पुराण अठारह ये एक उजड़ जेरा है, तत्व ज्ञान परम सपा साहेब का वो तो ज्ञान उचेरा है। रामानंद जी वेदों पर गर्व करते थे, पुराणों और गीता पर गर्व करते थे कि इस कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज है, संपूर्ण अध्यात्म ज्ञान है। परमात्मा ने कहा कि ये तो एक उज्जड़ घेरा है, चार वेद और पुराण अठारह ये एक उज्जड़ घेरा है, इससे निकल नहीं सकते इस साधना से, ये इनकम्प्लीट है। फिर रामानंद जी के भ्रम को निवारण करने के लिए सचखंड लेकर गए। वहां देखा अपना वास्तविक स्थान और परमात्मा बैठे सिंहासन पर राजा के समान सिर पर मुकुट समेत छतर और राजा की तरह अनंत कोट ब्रह्मांड के संचालक के सिंहासन पर विराजमान प्रभु को देखा उस पांच वर्ष के बालक के रूप में, और फिर अपना वास्तविक रूप बनाया, फिर बालक रूप धारण किया, फिर उस महापुरुष को वापस छोड़ दिया। तब स्वामी रामानंद जी ने कहा था कि दोहू ठोर है एक तू, दोहू ठोर, वहां भी आप हो यहां भी आप हो, दोहू ठोर है एक तू भया एक से दो, और गरीब दास हम कारणे आए हो मगजो। तुम साहेब तुम संत हो तुम सतगुर तुम हंस, गरीब दास आपके रूप बिना और न दूजा अंश। मैं भक-, मैं भक्त, पहले तो विद्वान पाक रहे थे, महर्षि को आवे थे स्वामी रामानंद पंडित जी। फिर कहते मैं भक्त मुक्त हुआ, मेरा भरम करम भयो नाश, गरीब दास निज ब्रह्म तुम, यानी निज ब्रह्म यानी वास्तविक भगवान आप हो, मुझे हुआ दृढ़ विश्वास। तुम स्वामी मैं बाल बुद्धि, बरम करम भयो नास।
गरीब दास निज ब्रह्म तो मोय हो गया दृढ़ विश्वास। तो पुण्यात्माओं, ये दूसरे गवाह उस कबीर भगवान के। तीसरे आदरणीय मलूकदास साहिब जी, आदरणीय मलूकदास साहिब जी को परमात्मा मिले। कहते हैं सौ छल छिद्र मैं करूं अपने जन के काज, और हिरण्यकशिपु जो मार दो मैं नरसिंह धर लूं साज। एक समय परमेश्वर कबीर जी इस धरातल पर आए हुए थे। जैसे ये क्या करते हैं परमात्मा, कई प्रकार से लीला करते हैं। ये तीन पर तीन स्थिति में रह कर के अपने सभी ब्रह्मांडों को चलाते हैं, सब जीवों की संभाल करते हैं। एक स्थिति में ये सतलोक में रहते हैं अपने ओरिजिनल, अपने ही अन्य रूप में। और दूसरी स्थिति में वो क्या करते हैं, प्रत्येक युग में एक बालक रूप धारण करके और किसी सरोवर में कमल के फूल के ऊपर आकर विराजमान होते हैं, जिस कारण से वो नारायण कहलाते हैं। नार माने जल, आयन माने उस पर आकर निवास करने वाला, इसलिए सत्यनारायण कहलाते हैं। सत्यनारायण माने अविनाशी परमात्मा। धीरे धीरे बड़े होते हैं, उनको निसंतान दंपति उठा ले जाते हैं। वहाँ लीला में तरीके से बालक की तरह बिल्कुल एक जनसाधारण की भूमिका करते हैं। कोई भ्रम में कहता है कि ये कोई कहीं मिला होगा, कोई डाल गया होगा, जैसे भी अटकलबाजी चलती रहती चलती रहो, सच्चाई कुछ अन्य ही होती है। जिस कारण से वो परमात्मा धीरे धीरे बड़े होते हैं, छोटी ही उम्र में, छोटी आयु में ही बड़े बड़े विद्वानों के छक्के छुड़ा देते हैं आध्यात्म मार्ग में, और विनम्र रहते हैं, एक पूरी मर्यादा निभाते हैं जो एक भक्त संत को मर्यादा में रह के भक्ति करनी चाहिए। तो वो परमात्मा तीसरी स्थिति में वो क्या करते हैं, जब चाहे कहीं भी प्रकट हो जाते हैं और अपनी अच्छी आत्माओं को मिलते हैं, एक जिंदा महात्मा के रूप में, एक साधु संत के रूप में आते हैं। तो कलयुग में जिन भी महापुरुषों को वो तीसरी स्थिति में मिले हैं, उनमें से आदरणीय धर्मदास साहिब जी, आदरणीय मलूकदास साहिब जी, आदरणीय नानक साहिब जी, आदरणीय दादू साहिब जी, आदरणीय गरीबदास साहिब जी गांव छुडानी जिला झज्जर वाले, आदरणीय घीसा दास जी गांव खेखड़ा जिला मेरठ उत्तर प्रदेश वाले।
तो इन महापुरुषों को वो परमात्मा जिंदा महात्मा के रूप में मिले हैं। और ये तीसरी प्रकार की स्थिति है। इन सभी महापुरुषों को परमात्मा सचखंड लेकर गए, फिर उनको वापस छोड़ा। तो इन्होंने अब मलूकदास जी को कैसे मिले? तो वो परमात्मा जो तीसरी प्रकार की स्थिति में कभी भी आकर कहीं कुछ समय रह जाते थे। पहले पुराने समय में क्या होता था, हम बहुत बार सुना करते थे कि एक गांव में एक संत आया था और एक महीना रुका था, उसने अपना कोई नाम गाम नहीं बताया था और बहुत से लोगों को चमत्कार किए थे। वो अचानक फिर गायब हो गए, चले गए थे, पाए नहीं थे। तो ऐसे वो परमात्मा आए हुए थे और मलुक राम नाम था उनका, चौधरी मलुक राम अरोड़ा। एक अच्छे किसान थे, बड़े खेतीहर थे, वो अरोड़ा जाति में थे और गांव के नंबरदार थे। गांव में उनकी बहुत अच्छी खासी जो महिमा थी। परमात्मा, परमात्मा के लिए विशेषकर गरीब व्यक्ति ही ज्यादा प्रयत्न किया करते हैं। और परमात्मा कहते हैं कि ऊंचे कुल में भक्ति ना होवे, नीचा ही कुल दीजे। और ऊंचे कुल में दुर्योधन रावण और नीचे कुल में गणिका, और गणिका भीलनी पार उतरगी, गर्व करियो ना धन का। तो गरीब जो होगा या कोई दुख किसी को होगा, वो उसके लिए वरदान होता है। परमात्मा के लिए तड़फते रहते हैं और उस तड़फने, तड़फ में वो कहीं ना कहीं परमात्मा उन पर दया कर ही देते हैं। और जो अमीर या अच्छे अधिकारी होते हैं वो कोई विशेष आत्मा ही होती है जो भगवान से जल्दी जुड़ते हैं। अपनी परंपरागत साधनाएं तो वो कितने ही करते रहें क्योंकि उनमें प्रेरणा पिछली है, लेकिन विशेष पुण्यात्माएं जो होती है वो ही सुख में भगवान की शरण में आती हैं, क्योंकि उनके पिछले संस्कार ज्यादा अच्छे होते हैं। तो गरीब व्यक्तियों के घर में परमात्मा एक गांव में गए, उनके शिष्य थे। जब वो तीसरी स्थिति में साधु संत रूप में प्रकट थे, तो भक्त परमात्मा जब गुरुजी आते हैं, गुरुजी के सत्कार में समर्पित हो जाते हैं। परमेश्वर एक के घर सत्संग करने गए अगले दिन शाम ने दूसरे ने प्रार्थना की, भगवान कल हमारे घर करना। सत्संग भी करते थे, वहाँ उनका भोजन पाते थे। तो सबने चेष्टा हुई, सबके अंदर प्रेरणा बनी कि हमारे घर भी गुरु जी आवें, हम भी सेवा करें अपने गुरुदेव की। इस प्रकार परमात्मा ने पहले दिन एक के घर सत्संग किया, वहाँ भोजन प्राप्त किया। अगले दिन दूसरे के, दूसरे तीसरे दिन तीसरे के। तो भक्त जब गुरुजी जाते हैं तो अच्छा भोजन बनाते हैं, अच्छा हलवा देसी घी का लगावें, वो डालें उसके अंदर पानी महक जा पड़ोसियों तक। और परमात्मा के इस यथार्थ ज्ञान का विरोध शुरू से ही रहा है। गांव में विरोधी भी होते हैं, क्योंकि परमात्मा तो एक सत साधना बताने की चेष्टा करते हैं। उस समय भ्रमित समाज वो साधनाएं कर रहा होता है जो उनको कोई सुख नहीं दे सकता। और परमात्मा चाहते हैं कि सभी, सभी मेरे बच्चे सत्साधना करें और मेरे पास पहुंच जाएं वापस, इनको फिर से वहां सुखी कर दूं। तो हम काल के द्वारा भ्रमित अपने ही भगवान के विरोधी बन जाते हैं। कुछ एक पड़ोसियों ने जाकर के उस नंबरदार मुल्कराम चौधरी अरोड़ा जी से कहा, जी गांव में एक ठग आया हुआ है और गरीब व्यक्तियों को लूट रहा है, रो अच्छे माल खाता है, बड़ी हलवा बनाते हैं, खीर बनाते हैं और चलते समय पूजा लेकर जाता है और ये करेगा बिगाड़। वहां रात को सत्संग करते हैं, बहन बेटियां भी जाती हैं और कोई गड़बड़ होगी गांव में, आप देख लो, संभल जाओ, उसको निकाल दो यहाँ से। अब पुण्यात्मा होते हैं। उस मुलुक राम जी के मन में ये आया कि भाई साधु संतों के साथ खसना नहीं चाहिए, प्यार से ही देखूंगा मैं वास्तविकता क्या है, फिर मैं कोई बात करूंगा। तो मुलुक दास जी ने फिर सावधानी बरती, जिधर सत्संग से उस साइड से गलियों से निकलकर खेतों में जाने लगा तो क्या देखा कि तीसरे दिन किसी के घर में छौंक लगा और फिर हलवे का बनाने का समय हो गया। वो निकल कर जा रहा था, उसने आई महक कि अभी हलवा तो बना रखा है। अगले दिन वो तीसरे के घर में, चौथे के घर में, तो मलुक दास ने सोचा भाई अब बात तो सचमुच है, तो रोज हलवे खावे है, देखते लूं कौन है कैसा है। तो परमात्मा बैठे थे, ए ठगवाड़ा ठगी देश, उसको पहचान ले तो फिर हम पारे हो जावें। हम पहचान ही नहीं पाते उस परम पिता को, हम अपनी अटकलों से उसकी डेफिनेशन बनाए बैठे हैं।
अब मलूकदास ने जाकर देखा एक सिंपल सा आदमी बैठा है, दाढ़ी मूछ बड़ी हुई है।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
सत साहिब।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भुपिंदर सिंह है।
भूपेंद्र जी कहाँ से आए हो?
मेरा काम अटारी है जी, जिला मोगा, पंजाब से।
सर संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
सर मैं राधा स्वामी मत के एक संत थे, महेंद्र सिंह जी शेरगिल उनका नाम था। अमृतसर के वो संत से थे। शेरां वाले गेट के नज़दीक उनका घर है। जो आँखों का डॉक्टर है दलजीत सिंह, बिल्कुल उनके बगल में उनका घर है अभी भी। उससे हमने नाम दीक्षा ली थी और पच्चीस छब्बीस साल वो रखी हमने।
सर पहले जो साधनाएं आप करते थे उनको करने से आपको क्या लाभ मिला?
सर उससे लाभ कोई नहीं मिला, भक्ति की भी बहुत, साढ़े तीन तीन घंटे एक ही दफ़ा बैठ करके भक्ति की, लाभ नहीं कोई मिला। ला-, ब-, बजाय लाभ के सगों काम रुकते ही थे। उसके बाद बारह तेरह साल बाद तो मैं शराब भी शुरू कर दी पीनी, और नशे भी तमाम, तम्बाकू, शराब और पोस्त सब शुरू हो गया।
सर फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
रामपाल जी महाराज सतगुरु जी की शरण में, शरण में मेरा भाई है गुरुदेव सिंह, वो इधर मोगे से उसको पता चला कि बरवाला में ऐसे संत हैं, वो मेरे को लेकर के गया और वहाँ मैं उसके साथ तीन दफ़ा गया और इसलिए वापस आ जाता था कि मेरे से ये नशा छूटेगा नहीं, एक छोड़ दूं, शराब छोड़ दूं, तम्बाकू नहीं छूटेगा, तम्बाकू छोड़ दिया, पोस्त चूरा ये, ये नहीं छूटेगा, इतने नशे कहाँ छूटेंगे। मैं इसलिए आ जाता था वापस। तीन दफ़ा मैं वापस आया। एक दफ़ा हम गए वहाँ बरवाला में, तीन दिन का सत्संग था वहाँ, और तीन दिन सत्संग सुना। उस दिन लास्ट सत्संग था। उस दिन हमने अगले दिन सुबह हमने अपनी ट्रेन पकड़नी थी, वापस आ जाना था। तो मेरे मन में ये आया कि सतगुरु रामपाल जी महाराज ये भी ऐसे ही संत हैं जैसे हमके पंजाब के संत जो हमको मिलते हैं, ऐसे ही ये हैं, और इतनी दूर आना भी क्या लेने हैं, ऐसे ही ये हैं जैसे दूसरे संत हैं। ते ये मन में मेरे विचार बना।
लेकिन जब सत्संग समाप्त हुआ तो ऐसी लीला सतगुरु रामपाल जी परमात्मा ने मेरे साथ की। ये तो मेरे को मालूम नहीं कि और भी दुनिया को या और लोगों को ये ऐसा दिखाई दे दिया कि नहीं दिया, लेकिन मेरे को ऐसे हुआ अनुभव। संत रामपाल जी जब सत्संग के बाद जाते हैं तो वो ऊपर बांग ऐसे घुमा करके जाते हैं कि हम सत्संग के बाद चले हैं। जब ऐसे किया तो पूरा शरीर उनका ट्यूब की तरह जग पड़ा, पूरी बांह भी, पूरा पूरा शरीर जग पड़ा उनका। और आश्रम के अंदर भी पूरा चिट्टा चानन हो गया, आश्रम की छत भी, चार दीवारी पूरी पूरी संगत पर भी सारा चानन हो गया। और मेरे को ये एहसास हो गया, करवा दिया मालिक ने कि तू कहता है कि ये भी तो आम ही दूसरे संतों जैसा ही होगा। उसको देखकर हम की आंखों में आंसू आ गए कि ये मालिक तो यहाँ है। फिर अगले दिन सुबह हमने नाम उपदेश लिया।
सर, पहले आप बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, बहुत ज़्यादा व्यसन करते थे। सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिला?
सर, जब सतगुरु रामपाल जी महाराज से हमने नाम लिया तो वो सिर पर हाथ रख के आशीर्वाद देते हैं। जब उन्होंने हमारे सिर पर हाथ रखा तो नशे तो तमाम उसी टाइम ही गायब हो गए। और जब हम अगले दिन ट्रेन में वहाँ से चले तो हमारे साथ एक और भी हमारा साथी है, वो ट्रक ड्राइवर है, अब उड़ीसा में है, वो वो भी उसने भी नाम ले लिया। तो ट्रेन में भीड़ बहुत थी और पीछे कुछ बिहार के लोग थे, वो जर्दा तम्बाकू मल रहे थे। और हमारा वो दोस्त बोलता कि लगाएं तम्बाकू, हमने कहा भाई चलो लगा लो। और भैयों से उन्होंने तम्बाकू बनवा लिया और मैं आगे खड़ा था, वो पीछे बारी के पास खड़ा था। उसने मेरे पास एक भैये को भेजा, भेज दिया कि जा उसको दे आ तम्बाकू, मेरा बंदा है। आप तो उसने लगाया नहीं। और मैं उसको पूछा कि मेरे बंदे ने लगा लिया। वो कहता वो कहता मैं तो लगाता नहीं, तो मेरा बंदा वो चाहता है। मैं कहा भी नहीं, मैं भी नहीं लाऊंगा। ऐसे मैं भी नहीं लगाया और हम अपने गांव आ गए। गांव पर हम छः रोज़ कोई नशा नहीं किया। छः दिन के बाद हम जिस फैक्ट्री में काम करते थे उसकी छत साफ कर रहे रहे थे ऊपर। हमारे पास पाँच छः आदमी और भी काम कर रहे थे। उन्होंने तम्बाकू बनाया और मैं भी कह दिया कि मेरा भी बना दो। तो जो वो ट्रक ड्राइवर था वो हमारा पड़ोसी है, वो इधर चले गया पठानकोट जम्मू साइड चावल की गाड़ी उतारने। तो मैं कहा भी उधर उन्होंने गाड़ी वाले ने भी उधर लगा लिया होगा तो आज हम लगा लेते हैं इधर, भी उसने भी लगा लिया होगा, मेरे को मना कर रहा आप लगा लिया होगा गाड़ी पर, वो कैसे छोड़ सकता, तो मैं भी आज लगाता हूँ। जब वो तम्बाकू उन्होंने तैयार करके हमारे आगे हाथ किया तो मैं उठाने लगा, हमको नीचे से सुपरवाइज़र ने आवाज़ लगाई कि नीचे आओ, आपको एक आदमी बुलाता है। हम नीचे गए, एक क्रेन खड़ी थी, उसके सहारे हम सीधे उतर गए साइड से। नीचे गए तो गेट पर जाके देखा वो ही हमारा दोस्त जो ट्रक ड्राइवर है, मोटरसाइकिल लेकर के, वो मालूम नहीं कैसे आया वो जम्मू कश्मीर से, वो मोटरसाइकिल से उधर खड़ा और यही उसने पूछा, वो जैसे मालिक नहीं भेजा होगा, यही पूछा कि तम्बाकू तो नहीं लगा लिया? तो मैंने कहा भी लगा तो नहीं लिया, तो बना पड़ा ऊपर हाथ में आया, किसी के लेने लगा था मैं तो। तो वो कहता भी नहीं, बस मैं कहा तू कहता भी हमने हमने नहीं लगाया, ये तो नाम खंड हो जाएगा इससे तो। बस उस दिन के बाद ना उसने ना हमने, बस कुछ नहीं लगाया, कोई नशा नहीं किया आज तक।
सर और क्या लाभ मिले?
सर लाभ ऐसे लाभ तो बहुत हुए हैं, जैसे हमारा कोई काम नहीं चल रहा था, जो काम करता भी था तो उसमें कोई मेरा रोटी रोजी का जो काम था वो बहुत कम चलता था। तो नाम उपदेश लेने के बाद वो मेरा रोटी रोजी का काम बहुत अच्छी तरह से चलने लगा। हम पूरा सौखे हो गए घर में। हमारा लड़का जो है वो भी उसके बाद लकड़ का काम करने लगा। इस टाइम हम पूरे घर में सुख शांति से हैं और सब ठीक ठाक है। और लाभ तो सबसे बड़ा तो ये हुआ कि इतनी शांति और कहीं भी नहीं मिली जितनी शांति ये नाम लेने के बाद मिली है। और ये लाभ सबसे बड़ा होगा कि हम सतलोक भी जाएंगे, ये भी हमको पक्का मालूम है।
सर जैसे कि पहले आप बहुत सारा नशा करते थे, बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, सर संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपका नशा छूट गया, तो क्या सर संत रामपाल जी महाराज नशा छुड़वाने के लिए कोई जड़ी बूटी देते हैं?
सर हाँ, नशा छोड़ना बिल्कुल ही बहुत मुश्किल है। हमको हमारे घर वालों ने दो दफ़ा हॉस्पिटल में दाखिल भी करवाया और ग्लूकोज के साथ उन्होंने बहुत सी दवाइयाँ भी दी, लेकिन फिर भी नहीं छूटा। अस्पताल से आने के बाद ही हम फिर चालू हो जाते थे। और बहुत मुश्किल है, नशा कोई भी नहीं छोड़ सकता। लेकिन रामपाल जी के मंत्रों में इतना असर है कि नशा आदमी कर ही नहीं सकता, कि क्योंकि ये जो सतनाम मंत्र है, जो सबसे पहले तो ये पहला नाम जो दिया जाता है वो फर्स्ट नाम गुज गायत्री आत्म तत्व जगाए। ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਆਤਮਾ ਤੱਤ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮੰਤਰ। दूसरा मंत्र जो सतनाम मंत्र है, सतनाम जब हृदय धਰਿਆ ਭਇਓ ਪਾਪ ਕੋ ਨਾਸ਼, जैसे चिंगाड़ी अग्नि की एक पड़ी पराने कास। जैसे सुक्के घास को अग्नि की छोटी सी चिंगारी साड़ करके राख कर देती है, कुछ देर बाद कोई हवा का ऐसा बुल्ला आता है वो उड़ा करके कहीं ले जाता है और वो मैदान साफ हो जाता है। ये नशों के, नशे किसी आदमी से भी नहीं छूट सकते। ये नाम मंत्रों में ऐसी ताकत है जो नशे क्या कुछ भी छोड़ सकता आदमी। ये नशे के नेड़े ही नहीं आ सकते, आ, आ सकता आदमी। ये सतनाम मंत्र जो है ये तो चोर, उचक्का, कातल, लुटेरा, डाकू, नशेड़ी जो भी है, ये नाम मिलने से वो भी एक ऐसे दूध जैसा खरा आदमी बन करके वो साध बन के सामने आ जाता है।
सर, संत रामपाल जी महाराज के बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि वो अन्य सभी धर्मगुरुओं की निंदा करते हैं। सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
सर, ये निंदा नहीं है, ये वेदों ग्रंथों के आधार पर ये जो ज्ञान है, हमारे ये इस समाज ने तो निंदा शब्द का ही खात्मा कर दिया। एक चोर को जो हम चोर ना कहेंगे तो उसको साध कहेंगे, तो फिर साध को क्या कहेंगे? ये तो निंदा शब्द का ही, ये तो सत्यानाश ही कर दिया निंदा शब्द का। ये निंदा नहीं है, ये सच्चाई को सच सच कहना वो, वो निंदा नहीं होती। हमारे गुरुजी ने तो सब सत्य कहा है और ग्रंथों के आधार पर कहा है।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को समाज को हम यही संदेश देना चाहते हैं, भाई संत हमारे रामपाल जी महाराज से नाम उपदेश लो और अपना कल्याण कराओ। ये शास्त्र अनुकूल साधना है और झूठी साधना को छोड़ो और हमारे सतगुरु रामपाल जी से नाम उपदेश लेके अपना कल्याण करो।
सर, जो साधक संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं वो उनसे नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
सर चैनल पर आता है, उसके नीचे एक पीले रंग की पट्टी आती है, उस उस पर वो नंबर फ़ोन के दर्ज हैं, उन पर फ़ोन करके पता लिया जा सकता है और उनसे कांटेक्ट किया जा सकता है। और जिला कोऑर्डिनेटर के पास जो हमारे सतगुरु ने ये नाम केंद्र खोल रखे हैं, वहाँ से नाम उपदेश लिया जा सकता है।
धन्यवाद।
सत साहेब से।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।